आपको कैसा लग रहा है, आपको समझ में आ रहा है, जो मैंने अभी समझाया? ओके, बाई! दोस्तों, ऐसे समय में जब सभी घर पे हैं, तो ऐसे में जितनी भी मीटिंग्स हैं, जितने भी ओनलाइन क्लासेज हैं, उनके लिए जो सबसे यदा यूस्फिल अप्लिकेशन साबित हुई है, वो है जूम अप्लिकेशन, इस अप्लिकेशन को कैसे यूस करते हैं, कैसे ओनल online classes देते समें किन-किन चीजों का ध्यान रखते हैं किस तरह से आप अलग-लग तरीकों से बच्चों को पढ़ा सकते हैं घर बैठे यह जानेंगे हम इस वीडियो में दोस्तो आज किस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कैसे जूम क्लाउड मीटिंग का इस्तमाल करके आप घर बैठे बच्चों को बढ़ा सकते हैं और उनके साथ मैं note share भी कर सकते हैं और भी बहुत सारे activities कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको शुरू से लेकर आखिर तक जूम application की बारी किसे सारे tips and tricks बताने वाला हूँ यहां पर जूम application को install करने के लिए प्ले स्टोर पर जाईए और वहां पर टाइप कीजिए जूम cloud meetings और यहां से इसे install कर लीजिए यह देखिए यह application इस phone में install हो चुकी है आपको अपने सारे students को भी application उनके phones में install करानी होगी यहां से आप इसे open कीजिए जब आप पहली बार open करेंगे तो आपको कुछ इस तरह का interface दिखाए देगा नीचे आपको तीन option मिलेंगे पहला join a meeting दूसरा sign up और तीसरा sign in अगर आप एक teacher है तो आप simple यहां पर जाईए sign in पर student से कहिए कि वो join a meeting पर tap करें sign in पर जब आप यहां पर जाएंगे तो आपको तीन option यहां पर मिलेंगे SSO, Google और Facebook आपको simple क्या करना है अपने Google अकाउंट से यहां पर login कर लेना है जिससे आपको यहां पर account बनाने की ज़रूरत नहीं रहेगी यहां पर आपको आपका email id दिखा ही देगा जो आपने phone में पहले से login कर रखा होगा इस पर tap कीजिए जैसे आप इस पर tap करेंगे तो आप zoom के साथ login हो जाएंगे बस यहां से आपको zoom को launch करना है देखें जब आप पहली बार zoom application को open करेंगे तो आपको कुछ इस तरह का interface मिलेगा उपर आपको meet and chat का option मिलेगा यहां पर new meeting, join, schedule, share screen नीचे आप देखेंगे तो meet and chat, meetings, contacts और setting का option मिलेगा आपको ठीक से समझाने के लिए मैंने यहां पर दो phone लिये हैं, पहला एक teacher का phone है और दूसरा student का phone है और इन दौनो phone में मैंने zoom application को install किया है, देखें अगर इस वाले phone को आप गौर से देखेंगे तो यहां पर भी zoom application install है हम इसे भी open कर लेते हैं, आपको जब zoom पर कोई भी class देनी है तो आपको पहले से अपने students को बताना होगा कि zoom पर इतने बजे class शुरू होने वाली, ताकि वो तयार हैं आपकी class को join करने के लिए तो मैं आपको दोनों phone से साथ साथ में बताता जाओंगा कि कैसे teacher का phone इस्तमाल होगा और कैसे student का phone इस्तमाल होगा, क्या क्या चीज़ें आप कर सकते हैं तो पहले हम इस वाले phone को रख देते हैं और यहां पर आप देखेंगे आपको option मिलेगा new meeting का, यहां से जैसे आप इसको tap करेंगे तो यहां पर आपको video on और use personal meeting id का option मिलेगा यहां पर जब आप इसे on कर देंगे तो यह जो meeting id है यह आपकी permanent ready है और कभी बदलती नहीं है अगर आप इसे एक बार अपने students को दे देंगे तो आपकी student कभी भी इस meeting id का use करके और class जो है join कर पाएंगे यहां पर आपको option मिलेगा start meeting आपको कुछ नहीं करना है पहले से बता देना है कि 11 बजे या 12 बजे class शुरू होगी और आप सब भी तयार रहें यहां पर जब आप start meeting पर tap करेंगे तो देखे connecting की प्रक्रिया शुरू हो गई और यहां पर आपकी meeting id के साथ साथ में आपको एक password भी दिखने लग जाएगा यहां पर जो zoom है वो access मांगेगा आपके microphone की, camera की और storage की ताकि जो mic है वो आपकी आवाज को record कर सके और जो camera है उससे आप video record कर सकें तो यह permission आप उसको दे दीजिए यहां पर देखे allow zoom to record audio इसको भी आपको allow कर देना है यहां से record video को भी allow कर देना है और देखे आपका जो zoom meeting है वो शुरू हो चुका है अब आपको करना क्या है आपको यह जो id दिख रही ओपर जो lock लगा हुआ है और नीचे जो password लिखा हुआ है अपने students को बता देना है और जैसे ही वो इसे एंटर करेंगे तो वो इस meeting को जोईन कर लेंगे नीचे आप यहां पर देखेंगे आपको more का option भी दिखाई देगा यहां से आप meeting की setting कर सकते हैं यहां पर आप देख रहे हैं lock meeting है, waiting room है, share screen है chat का option दिया गया है और यहां पर आप देखेंगे meeting का topic दिया गया है यह सारी चीज़ें यहां पर दी गई है तो सबसे पहले हम जो meeting ID और password अपने students को बता देते हैं देखें meeting ID हमने यहां पर टाइप कर दिया, इसके नीचे आपको एक नाम वाला option मिलेगा आप चाहें तो आप यहां पर अपना personal नाम टाइप कर सकते हैं अपने student से कहिए कि वो अपना जो नाम है वो यहां पर टाइप करें तो थोड़ी देर wait करना होगा, अब देखें यहां पर आपको option मिलेगा please enter your meeting password बस इस पर tap कीजिए और password एंटर कर दीजिए तो देखें हमने यहां पर password एंटर कर दिया है और बस इसे यहां से आपको ok करना है तो यहां पर आपको नीचे जैसे आप ok करेंगे, ok करने के साथ में आपको permissions देनी होगी camera की और audio की तो यह permissions दे दीजिए और यहां पर आपको option मिलेगा अपना video भी भेजने का तो अगर आप video साथ में chat करना चाहते हैं तो यहां से join with video करिए नहीं तो join without video करिए तो हम यहां से join with video करते हैं जैसे ही सारे student join हो जाएंगे तो आपको यहां पर waiting room में सभी students दिखाई देने लग जाएंगे आपको waiting room देखना है यहां पर दभी के चार student यहां पर जुड़ गए हैं तो हम सब को join करा लेते हैं एक एक करके तो देखे कुछ इस तरह का display आपके students के phone में आएगा और देखे आपके phone में कुछ इस तरह का interface आपको दिखाई देता रहेगा और जो आपके teacher की camera जिस भी смотрите camera की वो दिखाई दे रही है और यहां पर आप देखने हैं जो मेरा cum camera है जो मेरा यह वाला जो camera पीछे वाला है यह जिए जो चीज respuesta कर रहा है वो student के phone में इस समय दिखाई दे रहा होगा और student क्या कर yogurt में वो मुझे मेरे फॉन में यहां पर दिखाई दे रहा है तो आप यहाँ पे नीचे जब एक option आपको में देगा mute वाला आप चाहें तो अपने जो phone का mic है उसको mute कर सकते हैं और video को भी अगर चाहें तो stop कर सकते हैं अगर आप video stop कर देंगे तो आपके students को केवल आपकी photo दिखाई देगी ना कि आपका जो video है वो दिखाई देगा अब simple आपको क्या करना है वीडियो को on करना है और अपने students को पढ़ाना है अब यह सबी लोग बात कर रहे हैं अगर आप चाहें तो यहां से उस आवाज को mute कर सकते हैं ताकि उनकी आवाज आपको सुनाई ना दे अब इसके बाद आपको क्या करना है पढ़ाने के लिए आप आप कोई book पढ़ाना चाहते हैं अपने students को तो simple उस book को अपनी table पर रखिए तो जैसे आप देख रहे हैं कि मेरे पास यहां पर एक book है और मैं अपने phone को इस तरह से landscape कर लेता हूँ और यह दूसरा phone है यह आप देख रहे हैं अब मैं बुक में से कोई भी चीज अगर पढ दाने हैं तो यहां book को हटाईए उस copy को रखिए उसके पास अपने camera को ले जाए इस तरह से और यह देखिए मैं इस phone को भी सीधा कर देता हूं अब यहां पर आपको simple pencil लेनी है camera उसके पास में रखना है और उनको जो भी आप पढ़ाना चाहेंगे वो आप इस तरह से पढ़ा सकते हैं आप जितना पास camera को ले जाएंगे zoom करेंगे वो उनको दिखाई देता रहेगा अब इसके बाद में और आप क्या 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 कर सकते हैं अब इसके बाद म screen और share whiteboard का option मिलेगा है सबसे पहले whiteboard वाले option को देखते हैं अगर आपके पास pompy भी नहीं है आपके पैंसिल भी नहीं है कुछ भी नहीं है तो आप कैसे पढ़ा सकते हैं यहां पर आपको टैप करना है नीचे आपको pencil rubber आपकी जो pen pen का color है वो आपको मिल जाएगा यहां प पर दिख रहा है और मैं जैसे real time में जो चीज भी जो भी activities करता जाओंगा वो उस student के phone पर भी आपको दिखती जाएगी यहां पर आपको eraser मिला है इसको मिटा सकते हैं और इस screen से बाहर निकलने के लिए simple आपको यहां पर tap करना है और यहां पर आपको option मिलेगा stop share का तो जै यहां से आप photo share कर सकते हैं तो जैसे आप photo पे टैप करेंगे तो आपकी जो phone गैलरी है उसके सारी जो files है वो आपको दिख जाएंगी आप कोई भी फाइल अपनी phone की गैलरी से कोई भी photo phone की गैलरी से अपनी student सक पहुचा सकते हैं तो दूसरा option हमें यहां पर मिलता है screen का अ तो आपके जो phone की screen है वो आपको दिखने लग जाएगी और same वही screen आपके student के phone पर भी दिखने लग जाएगी अब यहां से आप जो भी activity करेंगे वानिया अपने phone में आप कोई भी document open करते हैं पूरी screen दिखाए देगी आप कोई भी document कोई भी file कोई भी demonstration आगर आपको देना है तो वहाँ आप दे सकते हैं यहां corner में आपको एक icon दिखाए देगा इससे बहार निकल नहींगे आपको वहाँ पर जाना है और यहां पर इसको stop कर देना है इस तरह से आप बहार आ जाएंगे इसके बाद में यहां पर आपको share में google drive का option मिलेगा photo and document का option मिलेगा document पर जैसे आप टैप करेंगे आपकी device का storage आ जाएगा यहां से मैं download वाले option पर जाता हूँ और यहां पर एक PDF फाइल है मैं उसको select करता हूँ और share कराके दिखाता हूँ आपको यहां पर एक newspaper की cutting है और same यही newspaper अभी आपको आपके student के phone पर भी दिखाई देने लग जाएगा आप उसको zoom करके अपनी screen पर दिखा सकते हैं same जैसे आप zoom करेंगे वैसी उस screen पर भी zoom होगा और यहां पर नीचे आपको option मिलेगा stop share का तो इस तरह से आप जूम application की मदद से अपनी students को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा सकते हैं hello बच्चो आपको कैसा लग रहा है आपको समझ में आ रहा है जो मैं अभी समझाया ओके बाई दूस्ते एक बार class complete होने के बाद आपको यहां उपर end वाले बटन पर tap करना है और यहां से आपको end meeting करना है ना कि leave meeting करते हैं तो किवल आप उस class से बहार चले जाएंगे और बाकी की सारे लोग जो है वो आपस में communication करते रहेंगे तो आपको यहां से क्या करना है end meeting करना है और आप जैसे end meeting करेंगे तो जो meeting है वो बंद हो जाएगी सभी के phone पर जो display है वो चला जाएगा तो आप समझ गया होंगे कि zoom application को इस्तमाल करके कैसे आप online पढ़ा सकते ह हैं बच्चों को नई नई चीजें सिखा सकते हैं घर बैठे भी